ग्रहमंद्री आमिशा आज हाइदरबाद में है, जहां पर BJP हैदरबाद Liberation D मना रहे है और उसी की तस्जीर आप देख रहे हैं, आर्मी परेट ग्राउंड में ग्रहमंद्री आमिशा है इसी कारिक्रम में शामिल होने के लिए ग्रमंत्री अमिशा पहुंचे हुए है और यह आप तस्मीर देख रहे हैं हैदरबाद मुक्ती दिवस पर ग्रमंत्री अमिशा ने तिरंगा फेरा है बीजेपी लिबरेशन डी के तौर पर इसको मना रहे है जबकि जो टियरस सरकार है वो इसे एक तदिवस के तौर पर मना रहे है और बीजेपी के सकारिक्रम का इस दिवस का विरूत किया जा रहा है और वैसी ने तो यहां तक कहा कि शुनाओं में नजदीक हैं तो ऐसे में हिंदु मुसल्मान करना चाह रहे है बीजेपी तस्पिरे हैं आर्मी परेड ग्राउंड की आज ही के दिन भारतिय संग में विलाय हुआ था हैदराबाद का और बीजेपी से लिबरेशन डे के तोर पर मना रहे है हैदराबाद मुक्ती दिवस पर ग्रेमंत्री अमिश्या ने तिरंगा फैरा दिया है इस वक्त आर्मी परेड ग्राउंड में वो मौझूद है और जो वहाँ पर फीडिबैक फार्म होता वहाँपर ग्रेमंत्री अमिश्या अपना कुछ नोट ल Kane ऐस सबक्त देख रहे हैं जो विवा के सतधारी दल है वो ये कह रहे हैं कि बस हिंदू-मुसल्मान किया जा रहा है और चुनाओ के रिष्टि से इसको देखा जा रहा है एक तर दिवस की तौर पर मना जाना चाहिए था लेकिन BGP Liberation Day की तौर पर इसको मना रही है और गर्मंत्री आमिशाब इसी कारेकरम के लिए हाइदराबाद में पहुँचे हुए है हाईदरबाद मुक्ती दिवस बर ये आप तस्मीरे देख रहे हैं सुरक्षा के विशेश इंतजाम और गर्मंत्री आमिशा जंडा फेराने के लिए महाँ पर पहुंचे वे थे और उन्होंने तिरंगा फेराया है तो लिबरेशन डेव मनाया जा रहा है आजे के दिन मशक्रत के बाद भारत में जुड़ पाये थी ये जो रियास्त है और सरदार पटेल का बड़ा योगदान इसमे है